आशा करता हूँ कि आप सभी बहुत अच्छे होंगे। मैं हूँ अंकित और आप जुड़ चुके हैं Topperslane के साथ। देखिए, अब हम लोग भी 5G का भोग करने जा रहे हैं। अभी एक अक्टूबर को बताया गया हिंदुस्तान में 5G की टेस्टिंग शुरू हो गई है। साल दो साल में हम लोग भी 5G का भोग करेंगे, जिससे कि बहुत सारी समस्याएँ सॉल्व हो जाएँगी, बहुत सारी समस्याएँ बढ़ जाएँगी। तो हम उस 5G को देखने का प्रयास करेंगे कि कहाँ से आ गया 5G, ये जी क्या है, ये 5 क्या है। तो आप इसको इसको समझेंगे कि जो 5 का मतलब पाँच हो गया, मतलब इससे पहले चार रहा होगा, तीन रहा होगा, दो रहा होगा, एक रहा होगा। जी का मतलब क्या है यहाँ पे? जी का मतलब है जनरेशन। तो मतलब पहली जनरेशन रही होगी, दूसरी जनरेशन रही होगी, उसके बाद तीसरी जनरेशन आई, चौथी जनरेशन आई और फाइनली कहाँ पहुँचने वाले हैं? 5G में पहुँचने वाले हैं। आप देखोगे तो 5G की शुरुआत 2020 में हो चुकी है। अभी हम लोग बात कर रहे हैं 2022 की, अभी हम लोग बात कर रहे हैं 2022 की, ठीक है ना। तो 2022 में अब बताया जा रहा है कि हम लोग भी इसका भोग करेंगे, ठीक। अब हम इसको समझते हैं कि जो जी है ये क्या है। इसके अलावा जो 5G की शुरुआत होगी तो बताया जा रहा है कि जियो के माध्यम से हिंदुस्तान के सबसे पहले चार क्षेत्रों में, मुंबई हो गया, दिल्ली हो गया, वाराणसी हो गया, कोलकाता हो गया, ये चार क्षेत्र होंगे जहां पर जियो के माध्यम से पहली बार 5G है उसकी शुरुआत की जाएगी। अब देखिए, देखिए है क्या कि जो ए जी मतलब one G two G, A G O G five G, one G two G three G four G five G, ये क्या है जी, इसको ज़रा समझ लेते हैं ओ जी, ठीक है। तो इसको समझने के लिए आप देखो, पता है जब मार्केट में पहली बार फ़ोन आया था, ठीक, तो फ़ोन कैसा होता था, उसमें एक वो निकला होता था एंटीना, एंटीना निकला होता था, बात करते थे। अब जब फ़ोन नहीं था तब तब क्या होता था, तो अभी आया आप देखोगे फर्स्ट जनरेशन जो है ये 1980 के दशक में आई। तो उससे पहले क्या होता था, उससे पहले कुछ नहीं होता था। कालिदास की मेघदूतम पढ़ो, मेघदूतम में कालिदास बताते हैं कि वो जो बात की जाती है, वो जो कुबेर है, वो जो यम है, वो अपनी प्रेमिका से बात करता है कैसे, बादल पे संदेश लिखता है, बादल पे संदेश लिख के भेजता है, मेघदूतम, मेघ को दूत बनाता है। तो उसी टाइप से जब ये नहीं आया था वन जी टू जी, उससे पहले यही होता था। मतलब कहने का वो है कि सब फैसले होते नहीं सिक्के उछाल के, ये दिल के मामले हैं जरा देखभाल के, और मोबाइलों के दौर के आशिक को क्या पता रखते थे कैसे खत में कलेजा निकाल के। तो उससे पहले खत में कलेजा रखा जाता था, अभी तो फ़ोन आ गया है। अब वो कलेजे वाली बात ज़्यादा ज़्यादा गंभीर होती थी, अभी खैर इतना गंभीर नहीं होता है। तो जैसा भी जो कुछ है हम उसको समझते हैं। देखिए, जब पहली बार बंजी आया ठीक, जब वन जी आया तो इसमें छोटा सा फ़ोन होता था, उसमें एक अंटीना लगा रहता था। अब वो अंटीना के माध्यम से नेटवर्क कवर करता था। कभी कभार होता था कि उनका अंटीना टूट गया तो नेटवर्क ही नहीं आएंगे, तो ये समस्या हो जाती थी। अब इसमें केवल और केवल हम लोग बात कर सकते थे, मैसेज करना चाहें नहीं कर सकते थे, डाटा नहीं चलता था, मतलब नेटवर्क नहीं चला सकते थे, केवल और केवल बात कर सकते थे। हाँ हेलो कहाँ हो कैसे हो, यही बोल सकते थे, मैसेज नहीं भेज सकते थे। बैठे क्लास में पढ़ रहे हैं, टाइपिंग कर रहे हैं, ऐसा नहीं हो सकता था। केवल क्या कर सकते हैं, केवल और केवल बात कर सकते हैं, क्योंकि इसमें जो स्पीड मिलती थी चौबीस के बी पी एस की थी, ठीक है। तो नेट भी नहीं चलता था, आप समझ लो चौबीस के बी पी एस में क्या नेट चलेगा, खाक चलेगा, सवाल ही नहीं पैदा होता कुछ चल जाए। तो नेट भी नहीं चलता था, मैसेज भी नहीं भेज सकते थे, केवल हेलो कर सकते थे। उसके पश्चात आप देखोगे टू जी आया, उसके पश्चात टू जी आया। टू जी में आप देखते हो पहले आता था नोकिया टाइप का फ़ोन होता था, इतना छोटा सा होता था, उसमें छोटी सी स्क्रीन लगी होती थी, उसमें गेम वेम खेल लेते थे, सांप सीढ़ी का गेम होता था, वो लोग खेलते थे हम लोग। तो अब ये जो टू जी आया, टू जी में इस टाइप का फ़ोन आया, तो इसमें एक सुविधा ये हो गई कि इसमें हम बात करने के साथ साथ मतलब बात कर सकते हैं, बात के साथ साथ मैसेज भी भेज सकते थे। तो ये सुविधा इसमें जुड़ गई थी। इसके अलावा जो नेट की स्पीड, इसमें भी डाटा नहीं चलता था। इसके अलावा जो इसकी स्पीड थी वो चौ चौंसठ के बी पी एस की थी, तो इसमें भी सवाल ही नहीं पैदा होता था कि डाटा चल जाए, नेट वगैरह हम लोग यूज कर लें, वो हम नहीं कर सकते थे। केवल बात कर सकते हैं, इसके अलावा मैसेज मैसेज को भेज सकते थे टू जी में। बात करते हैं थ्री जी की। जब थ्री जी आया तो इसने बहुत सारी समस्याओं का समाधान कर दिया। वो समस्याएं क्या थीं? वो समस्याएं ये थी कि पहली बात तो हम बात कर सकते हैं, बात कर सकते हैं, हम मैसेज भी भेज सकते हैं, इसके अलावा हम इंटरनेट का भी भोग कर सकते थे। ठीक, जब थ्री जी आ गया तो थ्री जी ने हमको इंटरनेट के बारे में भी जानकारी दे दी, इसके माध्यम से हम इंटरनेट भी चला सकते थे। ये ठीक ठाक स्पीड भी देता था, दो एम बी की स्पीड दे देता था, तो हम लोग दौड़ने लग गए थे थोड़ा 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 इंटरनेट के बारे में जानकारी मिल गई थी, आराम से काम चलने लग गया था। कुछ समय पश्चात आ गया फोर जी। ठीक, फोर जी ने समस्याओं को और ज़्यादा सॉल्व कर दिया। इसने हमको वीडियो कॉल की बेहतर क्वालिटी प्रदान कर दी। हालांकि यहाँ पे भी वीडियो कॉल मिलती थी, लेकिन वो क्वालिटी नहीं मिल पाती थी जो यहाँ पे मिलती है। ठीक है, तो अब जब फोर जी आ गया, बात भी कर सकते हैं, मैसेज भी भेज सकते हैं, डाटा का बेहतर प्रयोग कर सकते हैं, वीडियो कॉल भी बेहतर अच्छे से अच्छे ढंग से कर सकते थे, जो कि यहाँ पे उतनी अच्छी अवस्था में नहीं था। ठीक, यहाँ पे है, स्पीड भी अच्छी दे दी गई, सौ एम बी की तुमको यहाँ पे स्पीड भी मिल जाती थी। ठीक, अभी तो फाइव जी आने वाला है, इसका तो कहना ही क्या, स्पीड इसमें क्या होगी, वन जी बी। इसकी भी चर्चा करेंगे हम, इसकी चर्चा करेंगे। इसके अलावा हम देखते ये हैं कि जो वन जी आया था, ये कब आया, उन्नीस सौ अस्सी के दशक में आया। टू जी कब आया, उन्नीस सौ नब्बे के दशक में। थ्री जी आप देख लो दो हज़ार के दशक में, फोर जी दो हज़ार दस में, फाइव जी अभी दो हज़ार बीस में आया है। ठीक है ना, तो ये इनके आने का क्रम है।
अभी है क्या, अभी है क्या कि जो 4G आया, जब 4G आया तो अब देखिए जो 4G था उसकी जैसी रिक्वायरमेंट थी वैसी कोई भी कंपनी उस रिक्वायरमेंट को पूरा नहीं कर रही थी। तो जब कोई भी कंपनी उस रिक्वायरमेंट को पूरा नहीं कर रही थी तो सरकार ने कहा कि देखिए तुमको इसमें long time, long term evolution की आवश्यकता है, मतलब सुधार की आवश्यकता है। ठीक है, इसी को बोलते हो L T E। L T E का मतलब लॉन्ग टर्म एवोल्यूशन, मतलब 4G की जो डिमांड है, जो रिक्वायरमेंट है, वो कोई कंपनी पूरा नहीं कर रही है। तो गवर्नमेंट ने कहा तुम 4G ले जाओ, ले जाओ, लेकिन इसमें सुधार करो। वो भी सुधार किस क्रम में? लॉन्ग टर्म में, लंबे समय में सुधार करना पड़ेगा, ठीक, क्रम वाइज करना पड़ेगा, क्रमबद्ध तरीके से करना पड़ेगा। तो ये इसको बोला गया एल टी ई। ठीक, अब समस्या ये आई कि एल टी ई तो ले लिया, एल टी ई ले लिया 4G ने। अब होता क्या था कि एल टी ई के माध्यम से जो आप देखोगे स्टार्टिंग में जियो आया, ठीक, अब जियो आया या एयरटेल था, जब 4G एयरटेल हुआ था या जियो 4G था, तो जियो ने जो सर्विस प्रोवाइड की थी स्टार्टिंग में वो एल टी ई की थी। एल टी ई से ऐसा ही हो गया कि जब आप बात करते थे, ठीक, तब आपका डेटा डिस्कनेक्ट हो जाता था। मतलब कहने का बात जो होती थी, जो वॉइस आपकी थी वो क्लियर नहीं होती थी, जो डेटा होता था वो आपका क्लियर हो जाता था। वो क्योंकि जो डेटा देता था, जो एल टी ई है, ये जो इंटरनेट का प्रयोग करने का हमको अधिकार देता है, वो देता है जो फाइबर ऑप्टिकल होता है, क्योंकि फाइबर ऑप्टिकल के माध्यम से डेटा को प्रदान करता था, ठीक। लेकिन जो वॉइस होती थी वो रेडियो फ्रिक्वेंसी के थ्रू देता था, इसलिए वॉइस क्लियर नहीं आती थी। अब किसी को फ़ोन लगाया है अपने घर पे, पड़ोसी की बीवी से बात हो गई, होता था ना, कभी बात कर रहे हैं किसी से, बीच में कोई और घुस जाता था। तो ये समस्या क्यों आ रही थी? ये समस्या आ रही थी एल टी ई की वजह से। क्यों? क्योंकि इसमें जो डेटा था वो तो आसानी से radio sorry fibre optical fibre optical का थ्रू हमको प्रोवाइड कर दिया जाता था, लेकिन जो वॉइस थी वो चूंकि रेडियो फ्रिक्वेंसी के थ्रू आती थी, इसलिए रेडियो फ्रिक्वेंसी में बहुत सारी बाधाएं होती हैं, उन बाधाओं के क्रम में जो वॉइस थी वो क्लियर ही नहीं हो पाती थी। तो ये बहुत बड़ी समस्या बन गई थी। तो बाद में ये बताया गया कि देखिए जब जब इसमें सुधार नहीं हो रहा था तब एल टी ई के साथ वोल्टी लाया गया, मतलब वॉइस ओवर एल टी ई लाया गया। अब ये वॉइस ओवर एल टी ई क्या है, ये वॉइस ओवर एल टी ई क्या है? तो जब एल टी ई से काम नहीं चला, मतलब जो वॉइस थी वो नहीं क्लियर जा रही थी, डेटा तो बेहतर है एल टी ई में, क्योंकि आप देखो जितने भी एल टी ई के फ़ोन हैं वो क्या करते हैं, डेटा को बहुत अच्छा देते हैं, लेकिन आप उनसे बात नहीं कर सकते उस अवस्था में, उस बेहतर कंडीशन में, क्योंकि आप बात कर रहे हैं अपनी वाली से बात पहुँच जाएगी पड़ोस के पास में, तो ये समस्याएँ रहती हैं उसमें। तो अब इससे निपटने के लिए वोल्टी आया, वॉइस ओवर एलटीई। इसमें ये कर दिया गया, इसमें ये कहा गया कि देखिए जिस जिस माध्यम से हम डेटा को भेज रहे हैं उसी के ऊपर से वॉइस को भेज दें। तो जब डेटा के साथ में जब वॉइस को भेजा गया, वही हो गया वॉइस ओवर एलटीई, ठीक है। अब इसने सारी समस्याओं का समाधान कर दिया। इसने कहा कि ठीक है, अब जो है जैसे पहले डेटा जाता था उसी के साथ अब वॉइस जाएगी, तो दोनों चीज़ें क्लियर हो गई। अब डेटा भी आसानी से उपलब्ध हो जा रहा है, बेहतर स्पीड मिल रही है। इसके अलावा जो वॉइस है वो भी नहीं कटती, अच्छे से बात भी हो जाती है। तो आप देख लीजिए यहाँ पर एलटीई और वोल्टीई के बारे में पूरी जानकारी मिल रखी, ले रखी है। जैसे एलटीई का full form long term evolution है और एलटीई एक 4G नेटवर्क है। इसमें फ़ोन कॉल्स के समय इंटरनेट कनेक्टिविटी इंटरनेट कनेक्टिविटी बंद हो जाती है, मतलब जब कॉल करोगे तो डाटा बंद हो जाता है। वोल्टीई का मतलब क्या हो गया, लेकिन इसमें फ़ोन करने पर कनेक्टिविटी बंद नहीं होती है। तो इन दोनों में यही मेन अंतर है। अब हम समझेंगे 5G जो मेन है, जो अभी आने वाला है, जिसका साल दो साल में हमारे देश में भी शुरुआत हो जाएगी, हम लोग भी जिसका भोग करेंगे। तो देखो, देखिए अभी तो अब 5G की हम बात कर रहे हैं, तो 5G जब आ गया, आने वाला है मतलब, तो इसने तो बहुत सी चीज़ों को आसान बना दिया, बहुत सी चीज़ों को मुश्किल भी बनाएगा। हालांकि अब आसान क्या बना दिया कि आप देखोगे 5G के माध्यम से आप लोग कमरे में हैं, अपने अपने घरों में हैं, घरों में 5G के माध्यम से आप रिमोट कंट्रोल के माध्यम से टीवी को कंट्रोल कर सकते हैं, फ्रिज को ऑन ऑफ कर सकते हैं, कूलर हो गया, पंखे हो गए, उनको ऑन ऑफ कर सकते हो, आप अपनी गाड़ी को कंट्रोल कर सकते हो, आप अपने घर को कंट्रोल कर सकते हो। देखिए यहाँ पे सब दिखा रखा है, ठीक है ना। ई हेल्थ को कंट्रोल कर सकते हो, हाउस को कनेक्ट कर लिया, ठीक है ना, स्मार्ट गाइड हो गया, ठीक है, ये सारा गाड़ी हो गया, इसको कंट्रोल कर सकते हो। तो मतलब 5G के माध्यम से इतना ज़्यादा टेक्नोलॉजी डेवलप हो जाएगी जिससे कि मानव घर पे बैठ के कोचिंग पढ़ा रहा है यहाँ पे निश्चय है इसमें, और यहीं से सारा कुछ कंट्रोल कर सकते हैं। लेकिन अब कंट्रोल करने के लिए जिसको कंट्रोल करना है उसमें भी टेक्नोलॉजी होनी चाहिए ना, फाइव 5G टेक्नोलॉजी होनी चाहिए। अब ऐसा थोड़ी ना है पूरा ट्रेडिशनल मॉडल पे है, यहाँ पे आप कह रहे हो 5G से उसको कंट्रोल करेंगे तब थोड़ी ना हो जाएगा, उसको भी 5G के बेस पे लाना पड़ेगा तब कंट्रोल होगा, ठीक है। तो मतलब इसका बहुत सारा लाभ होगा। वो कहते हैं कि टेक्नोलॉजी कितना भी बढ़ जाए, हैं, तो उससे रोशनी बनाई जा सकती है, धूप नहीं बनाई जा सकती। तो टेक्नोलॉजी बढ़ रही है, रोशनी बढ़ जाएगी, बट धूप नहीं बढ़ाई जा सकती। 5G आ रहा है, ठीक है, बहुत सारी सुविधाएं दे देगा, लेकिन बहुत सारी समस्याएं भी दे देगा, ठीक है ना। सुविधाओं के साथ साथ बहुत सारी समस्याएं भी देगा। अब किसी दिन हम आप लोगों से समस्याओं की बात करेंगे, अभी तो सुविधाएं हो गई, ठीक है ना। Thank you.